हेलो फ्रेंड्स नमस्ते ललीता हिंदी टेलरिंग की दुनिया में आप सभी का स्वागत है तो फ्रेंड्स ये सिलाइक ओर्स का पार्ट 3 वीडियो है पार्ट 1 पार्ट 2 अगर आप लोगोंने नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल पर देख सकते हो तो फ्रेंड्स आज हम इंची टेप के बारे में समझेंगे क्योंकि फ्रेंड्स अगर हमें इंची टेप समझ में नहीं आएगा तो जो कपड़ा हम स्टीच करते हैं वो कपड़े को हम पहले मेजरमेंट करके अची तरीके से कटिंग करते हैं और कपड़े को कटिंग करने के लिए सबसे पहले हमें उस कपड़े का नाप लेना होता है उसकी लंबाई चोड़ाई हर एक चीजु से असी तरीके से मेजर्मेंट करके ही इस कपड़े की कटिंग करनी होती है अगर फ्रेंट्स हमें इंची टेप समझ में नहीं आएगा तो उस कपड़े को अची तरीके से नाप नहीं पाएंगे और इसको अची तरीके से स्टीच नहीं कर पाएंगे और हमारा कपड़ा जो है खराब हो जाएगा तो इसलिए फ्रेंट्स हमें इंची टेप के बारे में जानना बहुत जरूरी होता है तो चलिए इंची टेप के बारे 0.5 meter के करीब होती है और friends आप देख सकते हैं इस तरव जो है अलग types के नमबर है और इस तरव जो है अलग types के नमबर है तो friends, सब से पहले हम इस तरव के बारे में समझ लेते हैं हम कभी भी कपड़े को जब हम नापेंगे तो हम 0 से start करेंगे नापना क्योंकि यहां से हम अगर एक नमबर से नापना शुरू करेंगे तो हमारा कपड़ा खराब हो जाएगा एक इंच जो है हमारे कपड़े की लंबाई या फिर चोड़ाई जो भी हम मेजर्मेंट कर रहे हैं उस कपड़े की एक इंच जो है कम हो जाएगी तो इसलिए ज यहां से यहां तक एक इंच, यहां से यहां तक दो इंच, यहां से यहां तक तीन इंच, यहां से यहां तक चार इंच होता है, जो हर एक नमबर के बीच में जो यह गैप होते हैं, यह एक इंच होते हैं, इसी तरह सारे नमबर के बीच में इतने इतने गैप हैं, आप देख स सकते हो गैप जो है एक एक इंच है और हर एक गैप के बीचों बीच में यह एक बड़ी डंडी है जिसे एक और दो के बीच में थोड़ी बड़ी डंडी है यह जो है यह हमें बताती है कि यह दोनों के दूरी के बीच में जो यह डंडी है यह आधा हिस्सा है इसका यह दोनों एक इंच के पार्ट का आधा पार्ट है यहां से आधा है मतलब यहां से यहां तक जो है आधा इंच है और यहां से यहां तक आधा इंच है एक इंच के बीचो बीच का यह पार्ट है यहां तक आधा यहां से आधा यह दोनों मिलाके हुए एक इंच और यह दोनों के बीच मे तो यह होगे आधा इंच तो इसी तरह हर एक नमबर की बीचो बीच में यह एक डंडी होती है इसी तरह जै कि हमें 1.5 इंच नापना है तो यहां से यहां तक हम नापेंगे 2 और एक की बीचो बीच में जो इंडी है वहां तक नापेंगे तो यह हो जाएगा 1.5 इंच और यह तो नंबर के बाद ये बीचो बीच में जो रचे ही र camping और इसी बाढ़न के बातरी में ये लिफलер जनाब के यह की दूमय है है और यह10 के पहले है यह दोनों की बीच के जोरी में ये बीचों बीच में चोंव है ये डंडी बड़ी वाली 9 के बाद 6.49, ये 9 साधे 9 है और 10 के बाद अगर ये डंडी है तो ये 30स है तो इसी तरह friends दस के पहले है ये 30स दसके बाद है और एक इंश यहां तक होता है हर एक नमबर के बीच में ओक लगों यह हमें यह बताती है कि यह दोनों एक इंच के दूरी में जो डंडी है यह आधा इंच है यह दोनों के वीचो बीच में जो है यह आधा इंच होता है इसी तरह में हर नमबर्स के वीचो बीच में एक डंडी मिल जाएगी तो फ्रेंट्स अब हम इसमें कोई डाउट नहीं है अब हम 17 और 15 इंच के बारे में समझेंगे क्योंकि 17 और 15 इंच में अकसर लोग confuse हो जाते हैं कि 17 और 16 क्या होता है तो चलिए 17 और 15 इंच के बारे में भी हम जान लेते हैं ताकि हमारा जो है सारा doubt clear हो जाए इंची ठेप से लेके तो फ्रेंथ जैसे कि दो इंच के ये दो इंच है यहाँ पर दो इंच के दो लाइन पहले जब हम आएंगे तो ये पौनेद हो गया और ये दो लिखा हुआ है दो इंच के दो लाइन बाद हम आएंगे और पीछे जाएंगे तो ये सवा दो हो गया उसी तरह तीन है ये तीन इंच है तीन इंच के पहले दो डंडी हम आगे आएंगे दो लाइन पहले आएंगे तो ये पौने तीन हो गया और तीन इंच के दो लाइन बाद हम जाएंगे तो ये सवा तीन हो गया तो इसी तरह कोई भी numbers के आगे जब हम नापते हैं तो इसे 4 है 4 के 2 number 2 line पहले हम आएंगे तो पौने 4 और दो 4 के 2 line बाद हम जाएंगे तो यह 7 4 यहाँ पर जो है यह पौने 5 यहाँ पर जो है और 7 5 उसी तरह friends इसे बहुत confusion होता है और जो यह एक और यह दो के बीचों बीच में जो रंडी है यह तो डेढ़ है इसे हम जान चुके हैं यह जो 1,5 inch के और 1 inch के बीचों बीच में जो यह थोड़ी बड़ी रंडी होती है यह सवा एक है ये वाली डंडी जो है ये सवा एक है और उजी तरह देड़ इंच के दो लाइन बाद हम जाएंगे दो इंच के दो लाइन पहले और देड़ इंच के दो लाइन बाद बाद ये जो बीचो बीच में यहां पा जो डंडी है ये वाली जो डंडी है ये पौने दो है और दो के छो यह आनड RICHARD यह वाली थीर फुरी फर्टी लमबी लायन एंझ यह 5 इंच είναι 1,2 इंच Lat 100 डुख 212 इंच व् programmer में जो ये थोड़ी लमबी लाइन है इस प्वाने तीन इंच है और 3 और 3 के बीच और बीच में जो ये लाइन है कि इस सवा तीन इंच है उसी तरह friends हमें सारे measurement जिले लेने हैं जैसे कि हमें सारे 8 इंच ना बना है साड़े आठ इंच तो यहां तक है इसे तो कोई डाउट नहीं है पर साड़े आठ और आठ के बीच में जो यह लाइन है इसे हम क्या कहेंगे इसलिए लोग बहुत कन्फ्यूज हो जाते हैं तो मैं आपको अच्छी तरीके से आज बार-बार समझा दे रही हूँ कि ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो बाद में साड़े आठ और आठ की बीचों बीच में जो थोड़ी सी लाइन लंबी वाली है इसे सव आठ कहेंगे और आठ के पहले दो लाइन जब हम पहले जाएंगे तो यह हो गया पौने आठ तो फ्रेंट्स इसी तरह हम ने यह इस तरफ का मेजर्मेंट समझ लिया है अब हम समझ तो फ्रेंट्स इस तरफ नापने के लिए है हम यहां से नापते हैं यह मेरा इंची टीब जो है थोड़ा पुराना हो चुका है पर कोई नहीं तो फ्रेंट्स इहां से हम नापतेंगे इस तरफ से लाष्ट में यहां से यह वाला इंची टीब यहां शुरुता है अब देख सकते हैं यहां यहां पर एक दो तीन चार पांच छे एशे चोटी चोटी लाइन्स में नमबर से लिखे हूए है यह जो number से centimeters है यह centimeter है और इस तरफ जो numbers लिखे हुए है यह inch है यहाँ पर उपर centimeters और यहाँ पर inch है यह दोनों यहाँ पर बनी हुए है तो अगर हमें कोई कपड़ा कथान में से कटवाना है जो कपड़े हम दुकान पर ख़गने जाते हैं और हमें 1 meter कपड़ा लेना होता है तो हम उसे कैसे measurement करेंगे तो friends एक मीटर कपड़े में 100 cm होते हैं यह हमें याद रखना है जैसे कि 100 हमारे यहाँ पर लिखे हुए हैं देख सकते हैं आप सब हमारा यहाँ पर लिखा हुआ है और 100 cm 100 cm अगर होगा तो हमारा एक मीटर कपड़ा होगा 100 cm को एक मीटर कपड़ा कहते हैं और अगर हम इंच से नापेंगे तो वह 39 इंच होता है 39 इंच एक मीटर कपड़ा होता है और सेंटी मीटर से नापेंगे तो 100 cm एक मीटर कपड़ा होता है और इंच से नापेंगे तो 39 इंच एक मीटर कपड़ा होता है तो अगर जैसे हमें आधा मीटर कपड़ा लेना है तो वह 50 cm होगा 20 इंच होगा यहां पर आप देख सकते हैं यह 20 इंच हो गया और यह 50 सेंटिमीटर हो गया तो यह हो गया हमारा आधा मीटर कपड़ा तो इसी तरह हम सेंटिमीटर और इंच समझ लिए हैं मैंने दोनों तरफ के आपको समझा दिये हैं अगर आपको फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पोच सकते हो और अगर आप सबको मेरी वीडियो पसंद आए आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू